हेलो बच्चों, वेलकम टू meniit। तो this is the solution part second. यहाँ पर अब हम लोग एमसीक्यू मल्टीपल करेक्ट क्वेश्चंस को डिस्कस करने वाले हैं। मल्टीपल करेक्ट क्वेश्चन पेपर वन का लो या टू का लो, थोड़े ठीक थे पेपर वन के, जबकि काफी सही थे। पेपर टू में इतना अच्छा क्वेश्चन नहीं था, ठीक है, easily easy to moderate level के प्रॉब्लम्स थे। तो यहाँ पर हम अब लोग हम लोग अब ये डिस्कस करने वाले हैं जो फाइव नंबर से लेके सेवन नंबर क्वेश्चंस थे। तो इसकी मैं आपको बता देता हूँ इसकी मार्किंग स्कीम क्या थी। वैसे मैंने आपको पिछले वीडियो में भी बताया था, सही करने पे आपको मिलेंगे चार नंबर। अगर आपने तीन ऑप्शन सही कर दिए, तीन सही है तो प्लस थ्री, दो कर दिए तो दो मिल जाएंगे, एक किया तो एक मिल जाएगा, नहीं किया तो जीरो, और अगर आपने गलत कर दिया तो आपको माइनस टू मिलेगा। ठीक है, पहला question, S be set of alpha beta, alpha R है बीटा आर है, लिमिट्स का क्वेश्चन है। ठीक है, तो बच्चों यहां पर हमको चेक करना है कि यार इसकी वैल्यू जीरो है तो क्या क्या अल्फा बीटा की वैल्यू हो सकती है, बेसिकली वो ये कह रहा है। ठीक है, तो अल्फा बीटा की बहुत सारी वैल्यूज दी हैं, क्योंकि अल्फा बीटा क्या है, एक सेट है एस। वो कह रहा है कि अगर अल्फा माइनस वन है और बीटा थ्री है तो क्या आ, ये एस के अंदर है या नहीं, वेरियस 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 चीजें चेक करनी है। और हमको ये देखना है कि यार अल्फा बीटा जो ये रखने पे हमको वैल्यू जीरो मिल रही है कि नहीं मिल रही, बस ये पूछना चाह रहा है क्वेश्चन। तो थोड़ा सिंप्लीफाई कर लेते हैं इसको। ध्यान रखना limit x tends to infinity है, तो अगर limit x tends to infinity है तो यार ये तो जीरो जा रहा है, साइन जीरो जा रहा है, उसको डिवाइड में दे दो वन बाय एक्स स्क्वायर और मल्टीप्लाई कर दो वन बाय एक्स स्क्वायर। अब तुम्हारा मन कर रहा होगा कि सर यहाँ पे लॉग वन बाय एक्स बढ़ा, इसको भी है ना डिवाइड में एक्स पावर बीटा दे दो और मल्टीप्लाई कर दो एक्स पावर बीटा का, लेकिन वो तब होता है जब एक्स की वैल्यू जीरो होती है। क्या एक्स टेंडिंग टू जीरो है? नहीं। इसमें तो क्या हो गया कि यार ये दोनों ही सेम है, ये दोनों चीजें सेम है, क्योंकि ये भी इंफिनिटी जा रहा है, ये भी इंफिनिटी जा रहा है, बोथ आर सेम. ठीक है, थोड़ा सिंप्लीफाई कर देता हूं मैं इसको। तो बच्चों यहां पर हमने इसको, इस वैल्यू को वन लिख दिया, क्योंकि sine one by x square upon one by x square when x tends to infinity becomes one, तो एक वन बाय एक्स स्क्वायर आ गया। तो इस एक्स स्क्वायर को इस पावर में साथ में डाल रहा हूं, तो डिनोमिनेटर में एक्स पावर अल्फा बीटा था, एक साथ में एक्स स्क्वायर और आ गया, तो ये बन गया एक्स की power alpha beta plus two. अब देखो साइन एक्स स्क्वायर है, कुछ वैल्यू आएगी माइनस वन से वन के बीच में, ठीक है, तो ये तो एक कांस्टेंट सा नंबर हो गया, क्योंकि बातें यहाँ पे इंफिनिटी की चल रही है, हमारे पास फॉर्म जो है वो इंफिनिटी बाय इंफिनिटी की है, तो कुछ मल्टीप्लाई होकर क्या उखाड़ लेगा उसका। ठीक है, तो इसको हटा देते हैं अपन। बचा कौन अपने पास? अपने पास बची वैल्यू लॉग एक्स बचा, इसकी पावर अल्फा और ये दोनों इक्वल से ही हैं, दोनों इंफिनिटी जा रहे हैं, तो मैं इसको भी log x लिख सकता हूं, ठीक है। तो log x की पावर अल्फा माइनस बीटा, ठीक है, ये वैल्यू आएगी और साथ में लो साइन एक्स स्क्वायर लिख देते हैं, ठीक है, वही limit x tends to infinity. अब लेट्स सी कि वेरियस वेरियस वैल्यूज रखने पे क्या हमें जीरो मिल पा रहा है कि नहीं मिल रहा है। अभी भी अल्फा बीटा पे डिपेंड करेगा कि ये कौन सी फॉर्म बन रही है। पहले हमने अल्फा को डालना है माइनस वन, बीटा को डालना है थ्री। जैसे ही आपने अल्फा को डाला माइनस वन, बीटा को डाला थ्री, तो न्यूमरेटर में मुझे मिला log x की power minus one minus three minus four upon x, x की पावर अल्फा इंटू बीटा यहां से minus three, minus three plus two, alpha beta की power minus one. Sine x square पड़ा है कुछ माइनस वन से वन छोटी सी वैल्यू है, ठीक है, साथ में लिख दिया मैंने, लो माइनस वन से वन के बीच में कोई वैल्यू है, ठीक है। तो ये अल्फा बीटा ऊपर जाएगा अपॉन log x की पावर फोर, ठीक है, ये अल्फा बीटा नहीं है, यहाँ पर जो वैल्यू है ये x है, है ना, x था ये, यहाँ पर भी x है, तो ये x की पावर माइनस वन बन रहा था ना, तो वही चीज करने वाले हैं, यहाँ पर x की पावर माइनस वन पुट कर देंगे, तो ये क्या बन गया बच्चों, x, तो ये ऊपर आ गया x, x upon log x की पावर फोर। तो यार ये तो, और वही limit x tends to infinity. यार आप देखो ऊपर इंफिनिटी बन रहा है, नीचे भी इंफिनिटी बन रहा है, तो एक काम करते हैं लॉपिटल रूल लगाते हैं, ऊपर मिला वन, नीचे फोर log x की पावर थ्री इंटू log x का integrate differentiation one, one by x, तो x upon four log x का क्यूब। फिर से क्या होगा, फिर हमने पुट किया इंफिनिटी बाय इंफिनिटी बन गया ये तो, तो फिर प्रॉब्लम है, कोई दिक्कत नहीं है, फिर से हम कर देंगे x कैंसिल कर देंगे, तो अगली बार पावर टू आ जाएगी, फिर वन आ जाएगी। एक पॉइंट ऐसा आएगा जब log x की पावर हट जाएगी, तो अगेन ये क्या बन जाएगा, ये वन बाई इंफिनिटी बन जाएगा। तो इस केस में जीरो तो नहीं आया। नेक्स्ट केस लेते हैं माइनस वन और वन। तो जैसे ही आप अल्फा बीटा माइनस वन और वन लेंगे बच्चों, तो ये था हमारा एक्सप्रेशन ना, तो log x बन गया माइनस वन और वन, तो माइनस टू अपॉन x की पावर माइनस वन और वन, ये minus one plus two one बन गया, तो x की पावर वन, तो ये one by x log x का होल स्क्वायर, ये भी जीरो, ये भी जीरो, सॉरी ये भी इंफिनिटी, ये भी इंफिनिटी, नेट बन गया जीरो, वन बाय इंफिनिटी फॉर्म है, ये तो सही ऑप्शन लग रहा है, ठीक है, सेकंड ऑप्शन इज करेक्ट. इसी तरीके से हम बच्चों थर्ड ऑप्शन भी चेक करेंगे, वन माइनस वन रख के देख लो, वन और माइनस वन रखोगे, देखो वन और माइनस वन रखोगे, one minus minus one two बन गया, तो ऊपर आ गया log x का होल स्क्वायर, Upon one minus minus one multiply किया तो कितना मिल जाएगा हमको, minus one plus two upon x मिल गया। अगेन पिछली बार x डिनोमिनेटर में था, log x न्यूमरेटर में था, log x नीचे था, तो हमने डिफरेंशिएट करके चेक कर लिया। फिर से आप डिफरेंशिएट करके चेक करना, इस बार log x ऊपर एक बच जाएगा, that means one by infinity आएगा, ये जीरो बन जाएगा। ठीक है, तो यस ये भी करेक्ट स्टेटमेंट है। इस तरीके से आप नेक्स्ट स्टेटमेंट भी चेक कर सकते हो, वो इनकरेक्ट आ जाएगा। इसका आंसर है बच्चों B and C. Moving on to the next question. ठीक है, तो पिछला वाला क्वेश्चन वी कैन से कि थोड़ा अच्छा था क्योंकि वन बाय वन हमको चेक करना पड़ा, हल्की सी कैलकुलेशन थी इसके अंदर, बाकी लिमिट का कोई बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट यूज नहीं हुआ अभी तक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो काफी डेटा इसके अंदर पढ़ते हैं इसको आराम से। पहले a straight line drawn from point this parallel to this line intersects this plane, ठीक है, एट पॉइंट क्यू। ठीक है, तो इसने इसके पैरेलल है, तो इस, इसका लाइन, लाइन का लाइन को नाम ही दे देता हूं मैं, x minus one upon one, y minus three upon two, z minus six upon z minus two, sorry z minus two upon one. ये हमने लाइन की इक्वेशन लिख दी। ठीक है बच्चों, और अब हुआ क्या कि इस लाइन ने जो लिखी है मैंने इंटरसेक्ट किया इस प्लेन को Q पॉइंट पे, और Q पॉइंट से एक और लाइन ड्रॉ कर दी इस प्लेन के परपेंडिकुलर, उसने इंटरसेक्ट किया L2 को R पॉइंट पे। बैठ के सारे ऑप्शन चेक कर लो। तो हम क्या करेंगे, हम Q पॉइंट निकालेंगे, हम R पॉइंट निकालेंगे और फिर देखते हैं इंफॉर्मेशन क्या क्या आ रही है। तो इस पॉइंट, इस लाइन पे एक पॉइंट अज्यूम कर लेते हैं, उसका पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन निकाल लेंगे यहाँ से। ठीक है, तो इक्वल टू लैम्डा ले लिया मैंने, तो यहां से क्या आ जाएगा बच्चों, lambda plus one, two lambda plus three और लैम्डा प्लस टू। ये मान लिए कोऑर्डिनेट्स ऑफ क्यू। अब ये तो इस L1 प्लेन को सेटिस्फाई करते हैं, है ना, तो इसके अंदर पुट कर दो और लैम्डा निकाल लो। तो ये वैल्यू आ जाएगी lambda plus one minus y, y की जगह two lambda plus three plus three z की जगह लैम्डा प्लस टू, इसकी वैल्यू आ रही है सिक्स। इसको सिंप्लीफाई करके हम लैम्डा निकालेंगे, तो लैम्डा माइनस टू लैम्डा और साथ में आया प्लस थ्री लैम्डा, तो four lambda minus two lambda हमें मिला two lambda, one minus three minus two plus six plus four equal to six, two आ गया, तो लैम्डा इज इक्वल टू वन। यहां से हमने लैम्डा निकाल लिया, वन आ गया। तो पॉइंट क्या है बच्चों, क्यू के कोऑर्डिनेट्स क्या आ गए, वन डालो, one plus one two, two plus three five और one plus two three, two five three, two five three है कहीं पे। कोऑर्डिनेट्स ऑफ पॉइंट क्यू चाहिए ही नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, इसको पी क्यू की लेंथ चाहिए, पी पता है वन थ्री टू, क्यू निकाल लिया टू फाइव थ्री, पी क्यू की लेंथ लिख देता हूं मैं यहां पे, टू माइनस वन का स्क्वायर रूट में वन का स्क्वायर, Five minus three two, two का square plus three minus two again one का स्क्वायर, तो ये आ गया वन प्लस फोर सिक्स आ गया, रूट सिक्स। तो बिल्कुल पहला statement absolutely right. Second, coordinates of R. R के कोऑर्डिनेट्स के लिए हमने Q पॉइंट से एक लाइन ड्रॉ करी है which passes through and is perpendicular to the plane L1। अगर L1 के परपेंडिकुलर है तो हमारे पास परपेंडिकुलर के डायरेक्शन रेशियोज पड़े हैं वन माइनस वन एंड थ्री, तो लाइन बन जाएगी फिर से x minus two upon one, y minus five upon three, sorry minus one, and z minus three upon three. ये आ गई लाइन, इक्वल टू म्यू मान लेते हैं और फिर हम अज्यूम कर लेंगे पॉइंट आर के कोऑर्डिनेट्स एल टू में पुट करके म्यू निकाल लेंगे। तो मान लेते हैं बच्चों आर के जो कोऑर्डिनेट्स हैं, यहां लिख रहा हूं मैं, क्या आ जाएंगे, mu plus two, mu plus two comma minus mu plus five comma three mu plus three. ये आ गए आर के कोऑर्डिनेट्स। ठीक है, अब आर के कोऑर्डिनेट्स आपने पुट करने हैं किसमें, एल टू में, उससे म्यू निकल जाएगा। तो कह रहा है टू एक्स माइनस वाई, तो two mu plus four minus y, तो ये हो गया plus mu minus five plus z three mu plus three is equal to minus four. ठीक है बच्चों, तो थोड़ा सिंप्लीफाई करते हैं, two mu plus mu, three mu plus three mu, six mu, four and three seven, seven minus five two equal to minus six, mu आ गया माइनस वन। ठीक है बच्चों, तो पॉइंट निकाल लेते हैं आर का, आर के कोऑर्डिनेट्स निकाल लेंगे, क्या दिक्कत है यहां से। अब तो म्यू को पुट पुट करना है माइनस वन, तो आर के कोऑर्डिनेट्स आ गए माइनस वन डालने पे, two minus one one, minus one डाला तो one plus five six, minus three plus three one six zero. तो ये ऑप्शन तो गया, option B gone. C option कह रहा है centroid of triangle P Q R, R है, क्यू है एंड पी है। सेंट्रॉइड के कोऑर्डिनेट्स चाहिए, one plus two three plus one four, four by three, x coordinate बिल्कुल सही है। वाई कोऑर्डिनेट चेक करते हैं, three plus five eight plus six fourteen, fourteen by three, अरे वाह वाई कोऑर्डिनेट भी सही है।
Two plus three five, five plus zero five by three, बिल्कुल सही ऑप्शन है, कोई गलती नहीं है इसके अंदर। सेंट्रॉइड के कोऑर्डिनेट्स निकल गए। सिमिलरली आप क्या निकालना है आपको, पेरीमीटर। पेरीमीटर के लिए देखो मैं यहाँ पर पी क्यू की लेंथ निकाल चुका हूँ, क्यू आर की भी निकाल लो, पी आर की भी निकाल लो, तो चेक कर लेना। बाकी दोनों अगर रूट टू और रूट इलेवन आएगा सही आंसर है, वरना गलत है। चेक करना बच्चों, ये गलत ही आएगा, ठीक है। तो इसके दो आंसर आ गए A and C. I hope it is clear. थोड़ा सा कैलकुलेटिव है बट अच्छा क्वेश्चन था, सिंपल ही था लेकिन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन मल्टीपल करेक्ट में। A1, B1, C1 be three points in XY plane. Suppose that the lines A1, C1, B1, C1 are tangents to the curve y square equal to 8x. Curve draw कर देता हूं मैं, ये रहा y square equal to 8x, ठीक है। इस पे दो tangents है A1 और B1 पे। C1 दिया हुआ है माइनस फोर जीरो, बड़ा सिमेट्रिक सा पॉइंट दिया, अच्छी बात यह है। माइनस फोर जीरो से ये रहा A1 पे, ये रहा B1 पे, ठीक है। इसको वापस ड्रॉ कर देता हूं मैं, तो ये B1, ये पॉइंट मैंने B1 ले लिया, या ऊपर A1 ले लेता हूँ पॉजिटिव वाला, नीचे B1 ले लिया मैंने, ठीक है। O जीरो जीरो है तो कौन सा स्टेटमेंट सही है, length of O A one, basically A one B one C one चाहिए, सी वन तो हमको दे रखा है, ए वन बी वन के कोऑर्डिनेट्स निकाल लूँ तो ये टेंजेंट है, ये भी टेंजेंट है, और अगर हम इस सी, हम अगर एक्सिस के ऊपर से टेंजेंट डाल रहे हैं तो मुझे ही पता है कि ये दोनों ऊपर नीचे लाई करेंगे, मतलब कि अगर इसके कोऑर्डिनेट्स हैं ए, एक, ए कितना दिया बच्चों अपने को, ए है टू है ना, तो two T one comma A T one square comma two A T one, तो फोर टी वन, तो ये कितना हो जाएगा two T one square minus four T one, ठीक है। और इस पे हमें टेंजेंट भी मालूम है, क्या आती है टेंजेंट की equation, T y is equals to x plus A T square, A की जगह टू डाल देंगे, ठीक है। इस टेंजेंट को पास करा दो माइनस फोर कॉमा जीरो से, तो ये जीरो हो गया, ये minus four plus two T square, तो टू टी स्क्वायर की वैल्यू फोर, टी स्क्वायर आ गया two, T is equals to plus minus root two. तो बच्चों यहां से दोनों पॉइंट्स आ गए। ए वन के कोऑर्डिनेट्स कितने आ जाएंगे, ए वन के लिए मैं टी वन को रूट टू डालूंगा, तो रूट टू का square two, two into two four, four comma comma four root two. B one के लिए नेगेटिव डाल दो, four comma minus four root two, यहां से कोऑर्डिनेट्स निकल के आ गए ए वन बी वन के। सी वन पता है, इंफॉर्मेशन क्या चाहिए, length of line segment O A one, O से ए वन का लेंथ, Four square, four root two का square, sixteen plus thirty two root forty eight, root forty eight will be four root three, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है, स्टेटमेंट वन इज राइट, फोर रूट थ्री, ठीक है। Length of A one B one, A one B one की लेंथ अगर आप चेक करोगे तो ये तो एट रूट टू है, तो ये स्टेटमेंट रॉन्ग हो गया, second statement is wrong. Ortho centre of triangle A one B one C one, ortho centre चाहिए मींस ये जो लाइन है ये परपेंडिकुलर लाइन है, और मान लेता हूं मैं यहां से परपेंडिकुलर ड्रॉ कर रहा हूं, तो इन दोनों का पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन ले लेते हैं। अच्छा ये एक्स एक्सिस पे है तो मुझे पता है कि ऑर्थो सेंटर का वाई कोऑर्डिनेट जो है वो जीरो होने वाला है, ठीक है, तो वाई कोऑर्डिनेट जीरो है, दोनों ऑप्शन में जीरो है, चलो जुगाड़ तो नहीं बैठ रहा, कोई बात नहीं, हम यहां से एक्स कोऑर्डिनेट भी निकाल लेंगे। एक्स कोऑर्डिनेट अगर निकालता हूं मैं तो ये है एक्स एक्सिस, मतलब y इक्वल टू जीरो, एक लाइन हो गई, एक परपेंडिकुलर, दूसरा परपेंडिकुलर, तो यहां से बच्चों इसका अगर मैं स्लोप देखूंगा तो स्लोप होता है वन बाई टी, या फिर यहां इस केस में आ जाएगा वन बाई रूट टू, ठीक है, माइनस वन बाई रूट टू आ जाएगा, नेगेटिव वाली साइड ली है, स्लोप वन बाई टी होता है ना, टी अपन ने इस केस के लिए माइनस रूट टू लिया हुआ है, तो स्लोप हो जाएगी माइनस वन बाई रूट टू। अगर इसकी माइनस वन बाई रूट टू है तो परपेंडिकुलर की स्लोप हो गई रूट टू। तो इक्वेशन लिखते हैं, पास कराना है इसको इस वाले पॉइंट से, है ना, ए से पास करा रहे हैं, तो y minus four root two equals to slope root two m x minus a, x minus four, and साथ ही में इसको हमें चेक करना है point of intersection with x axis, y coordinate zero डाल दो, तो ये जीरो है, minus four root two root two x minus four, root two से रूट टू गया, x minus four equal to minus four, x आ गया जीरो, तो coordinates of the ortho centre आ गया जीरो कॉमा जीरो, तो कौन सा ऑप्शन हो गया बच्चों, सी, ठीक है। तो I hope multiple choice question समझ में आ गए होंगे आपको। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं इसके integer type question. Thanks for watching this one.